Hello everyone, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज की वीडियो में हम जानेंगे 30 March 2021 के Daily Current Affairs एमसीक्यू के बारे में और साथ ही आपको बताए जाएंगे सभी प्रश्नों के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को आप एंड तक देखें। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन करें टेलीग्राम ग्रुप पे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। GK current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए देर न करते हुए पहला प्रश्न देखते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न हमारा है, बांग्लादेश के ढाका और पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए कौन सी एक्सप्रेस ट्रेन को चलाने की घोषणा की गई है? तो देखिए, बांग्लादेश के ढाका और पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए मिताली एक्सप्रेस मिताली एक्सप्रेस को चलाने की घोषणा की गई है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता दिया जाए इससे रिलेटेड। तो यहाँ देखिए, भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत और बांग्लादेश के बीच ढाका और पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की। दोनों देशों के बीच मैत्री एक्सप्रेस जो ढाका से कलकत्ता तक और बंधन एक्सप्रेस जो खुलना से लेकर के कलकत्ता तक चलती है, और तीसरी हो जाएगी मिताली एक्सप्रेस जो ढाका से लेकर के जलपाईगुड़ी तक चलेगी। चलिए अब बांग्लादेश के बारे में बता दिया जाए तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। बांग्लादेश में राजभाषा बोली जाती है बांग्ला। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद और अध्यक्ष भी अब्दुल हामिद ही हैं। बांग्लादेश का विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, गोवा के मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ने हाल ही में पणजी कला अकादमी में कौन से वे हुनर हाट का आयोजन किया है? तो देखिए, उन्होंने 28वें हुनर हाट का आयोजन किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए गोवा के बारे में जान लें तो गोवा की राजधानी है पणजी। सबसे बड़ा शहर है वास्को द गामा। वहाँ की जनसंख्या है चौदह लाख अंठावन हजार पाँच सौ पैंतालीस। गोवा की राजभाषा है कोंकणी। गोवा के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए तो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में भी वही बातें बताई गई हैं कि गोवा के मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ने 28वें हुनर हाट का आयोजन किया है और कहाँ किया है तो गोवा की राजधानी पणजी में किया गया है।
यह हुनर हाट जो है वह पणजी के कैंपल स्थित कला केंद्र में स्वदेशी कारीगरों और दस्तकारों के लिए किया गया है। इस हुनर हाट में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास की प्रतिबद्धता को सशक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने हाल ही में किस मिशन के तहत सात राज्यों के लिए चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए की राशि को मंजूरी दी है? तो देखिए चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए की राशि किस लिए इसकी मंजूरी दी गई है? तो देखिए जल जीवन मिशन के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। जल जीवन मिशन के लिए चार सौ पैंसठ करोड़ की राशि को मंजूरी दी गई है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बता दिया जाए तो यहाँ देखिए, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने हाल ही में जल जीवन मिशन सात राज्यों के लिए, कौन-कौन से राज्य इसमें शामिल हैं? तो देखिए अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम और गुजरात और हिमाचल प्रदेश। ये सात राज्य हैं जहां जल जीवन मिशन जो है वह शुरू किया जाएगा। गुजरात सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों में से एक है जो कि हर घर में नल से पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए जल जीवन मिशन का कार्यान्वयन कर रहा है। चलिए अब आपको बता दिया जाए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री कौन है। तो देखिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं श्री गजेंद्र सिंह, ये हैं केंद्रीय जल शक्ति मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, टीबी मुक्त भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हाल ही में किसने जनजातीय टीबी पहल लॉन्च किया है? तो देखिए जनजातीय टीबी पहल यह लॉन्च किया गया है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। जब यहाँ टीबी की बात हो रही है, टीबी यानी ट्यूबरक्लोसिस जिसे हम हिंदी में क्षय रोग कहते हैं, तो आप यह भी जान लें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री हर्षवर्धन को 18 मार्च 2021 को स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और स्टॉप टीबी पार्टनरशिप क्या है? तो देखिए स्टॉप टीबी पार्टनरशिप जो है वह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो राष्ट्रों को टीबी से यानी ट्यूबरक्लोसिस से लड़ने के लिए संरेखित करने का काम करती है, जिसका एकमात्र उद्देश्य है टीबी मुक्त दुनिया का निर्माण करना यानी ट्यूबरक्लोसिस को जड़ से मिटाना। और भारत ने 2025 तक ट्यूबरक्लोसिस को खत्म करने के लिए प्रतिबद्धता जाहिर की है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बता दिया जाए तो देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में भी वही बातें लिखी हुई हैं कि केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में टीबी मुक्त भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जनजातीय टीबी पहल लॉन्च की है। उन्होंने कहा है कि वर्ष 2025 तक टीबी उन्मूलन में भारत विश्व के लिए प्रमुख मार्गदर्शक बनेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली बतौर कप्तान कितने इंटरनेशनल मैच खेलने वाले तीसरे भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं? तो देखिए इन्होंने खेला है 200 international match. Option number D इसका करेक्ट आंसर है। 200 इंटरनेशनल मैच खेलने वाले तीसरे भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, भारत क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली बतौर 200 इंटरनेशनल मैच खेलने वाले तीसरे भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं। उनसे पहले महेंद्र सिंह धोनी हैं, उन्होंने 332 इंटरनेशनल मैच खेले हैं। उसके बाद हैं मोहम्मद अजरुद्दीन, जिन्होंने 221 इंटरनेशनल मैच खेले हैं। विराट कोहली ने कप्तानी में अब तक 12,343 रन बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शूटिंग वर्ल्ड कप में बिहार की श्रेयसी सिंह ने वुमेन ट्रैप टीम इवेंट में कौन सा मेडल जीता है? तो देखिए उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। बिहार की श्रेयसी सिंह ने गोल्ड मेडल जीता है। अब यहाँ देखिए बात हो रही है बिहार राज्य की, तो मैं बिहार राज्य के उन सभी बच्चों को शुभकामनाएं दूंगी जिन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ में बिहार का नाम रोशन किया है। अब इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखिए तो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में भी वही बातें हैं कि बिहार की श्रेयसी सिंह ने वुमेन ट्रैप टीम में गोल्ड मेडल जीता है और साथ ही women and men's trap team में भी भारत ने गोल्ड मेडल जीता है। 25 मीटर रैपिड फायर में पुरुष टीम ने सिल्वर मेडल जीता। भारत ने अब तक टूर्नामेंट में कुल 15 गोल्ड, 9 सिल्वर, 6 ब्रॉन्ज, कुल मिलाकर भारत ने 30 मेडल जीते हैं, जिसमें 15 क्या है, गोल्ड है, 9 सिल्वर है और 6 जो है वो ब्रॉन्ज है। दिल्ली में हो रहे शूटिंग वर्ल्ड कप की जिक्र तो हमने कई बार की है। चलिए आप हमें बताएं कि दिल्ली में यह कहाँ पे हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, my life is full work family and our future पुस्तक किसने लिखी है? तो देखिए यह पुस्तक लिखी गई है इंदिरा नूई के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। किसके द्वारा लिखी गई है? इंदिरा नूई के द्वारा लिखी गई है। चलिए आपको इंदिरा नूई के बारे में बता दिया जाए तो इनका पूरा नाम है इंदिरा कृष्णमूर्ति नूई। वर्तमान में यह पेप्सिको कंपनी की मुख्य कार्यकारी अधिकारिणी हैं और दुनिया की प्रभावशाली महिलाओं में उनका नाम शुमार है। और साथ ही ये एल निगम की उत्तराधिकारी सदस्य हैं। किसकी? तो आपको ध्यान रखना है एल निगम की। और Indra Nooyi New York federation reserve के निदेशक बोर्ड की स्तर बी की निदेशक भी हैं। उनका जन्म हुआ 28 अक्टूबर 1955 में और कहाँ हुआ तो चेन्नई में। उनके पिता हैं राज के नूई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नीति आयोग ने कितनी सरकारी बैंकों को निजीकरण योजना से बाहर रखने का फैसला किया है? तो देखिए नीति आयोग ने छः बैंकों को निजीकरणीय योजना से बाहर रखने का फैसला किया है। अब उन छह बैंकों में कौन-कौन है तो यहाँ देखिए, भारतीय स्टेट बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, यूनियन बैंक है, केनरा बैंक है, इंडियन बैंक है और बैंक ऑफ बड़ौदा है। ये छह बैंक हैं जिन्हें निजीकरणीय योजना से बाहर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमिएंड्रस जैसिंडा, जिसे न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जैकिंडा अर्नर्ड के नाम पर रखा गया है, की प्रजाति है। तो देखिए यह जो है वह क्रिकेट की प्रजाति है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, Baanjh incomplete life of complete women के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक हैं सुस्मिता मुखर्जी। उन्होंने लिखा है Baanjh incomplete lives of complete women. चलिए अब सुस्मिता मुखर्जी के बारे में आपको बता दिया जाए तो सुस्मिता मुखर्जी एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस हैं जो मुख्य तौर से हिंदी सिनेमा में सक्रिय रही हैं। उनकी अब तक की हिट फिल्मों में मस्ती जादे, रब्बा मैं क्या करूं जैसी फिल्में शामिल हैं और इनकी हालिया में रिलीज फिल्म है स्निफ। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बता दिया जाए तो यहाँ देखिए, यहाँ सुस्मिता के बारे में लिखा गया है कि सुस्मिता मुखर्जी जो हैं वह एक एक्ट्रेस हैं। उन्होंने ग्रेजुएट किया है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से। Daily current affairs एमसीक्यू का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आपके मन में है या आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य भेजें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।